अब हम बात करेंगे कन्याराशी वालो के बारे में आपके जो X हैं। भब तक आपकी तरफ आजाते हैं। आपकी life में आपका पुराना प्रमिया एक्स भब तक वापस आ जाता है या आ जाएगा। देखो भब ऐक कन्याराशी वालो आपकी कहानी ये है कि आप एक जिस relationship से गुजर जाते हो उस relationship में दुबारा जाने का आपका कोई मन नहीं करता लेकिन फिर भी आप अपने पुराने ex's को miss जरूर करते हो और यह जो पुराने ex हैं जो आप जिनको आप miss करते हो यह भी आपको उतना ही miss करते है लेकिन जब यहाँ पर life की इस्तिती आगे बढ़ती है तो यहाँ पर दोनों की कहानिया चेंज होती है और यहाँ पर कहानी चेंज होने के लावा दो parallel life भी शुरू हो जाती है उनका आपसे मिलना ठीक नहीं है हैना यह कन्याराशी वालों का विचार है कि एक बार अलग हो गए आप अपनी life में खुश रहिए हम अपनी life में खुश रहते हैं लेकिन यह तो हुई एक ideal बात लेकिन अगर हम देखें यहाँ पर कौन कौन से X है जो आपकी तरफ वापस आने का सोचते हैं या आ जाते हैं देखो भई एरी राशी वाले वापस नहीं आएंगे आपकी life में तो बारस एक बार चले गए तो टॉरस राशी वाले वापस आ सकते हैं लेकिन यह भी जो है थोड़ा सा समय लेंगे क्योंकि इनको भी समझने में टाइम लगेगा जमनाय राशी वाले नहीं आएंगे कैंसर तो सवाली पैदा नहीं होता लियो सिंग राशी वालों को अगर यह लगेगा क्यों आपसे कुछ उनको emotional help मिल सकती है तभी वो वापस आएंगे लेकिन लियो राशी वालों को बड़ी जल्दी आपकी कमी भी खलती है लाइफ में और वो वापस आने की सोचेंगे कि हम वापस आना चाहते हैं लेकिन यह जो समय है वापस आने का यह जो है मान के चलिए यह एक साल दो साल तीन साल भी हो सकता है जब उनको realize हो कि आप से अच्छा जिंदिगी में कोई नहीं था इस बीच कन्याराशी वालों की life आगे बड़ेगी और वो जो है इनकी सोच को सोची बने रहने देंगे कि अभी नहीं चाहिए लेकिन कन्या कन्याराशी वालों का क्या हिसाब किताब है ये relationship जो है टूटने के लिए नहीं बनाए ये relationship हमेशा everlasting रहेगा ठीक है जी अगर इसमें थोड़ी बहुत गलत फहमिया भी हुई है तो ये वापस आ जाएंगे कि तुला राशी वाले के साथ में एक तरीके से वो आपकी तरफ यह भी आएंगे जब उनको आपसे कुछ फाइदा नजर आएगा और वो अधरवाइज वो वापस नहीं आएंगे स्कॉर्पियो राशी वाले आप ये जो है आपको बड़े ही ये जो है बड़ा ही steamy relationship रहा बहुत ही मतलब एक तरीके से ये अगर ये पहली बात तो ये आपको एक्स बनने नहीं देंगे लेकिन अगर आप फिर भी एक्स बने अगर इनके तो ये आपके लिए ये आपको बहुत मिस करेंगे लेकिन आपके उपर है इनको स्विकार करना है या नहीं करना है ये तो आना चाहते है सेजिटेरियस धनुराशी वाले इनकी अलग नीडस हैं इनकी अलग कहानिया हैं ये भी वापस नहीं आएंगे क्योंकि अपने अडवेंचर में या अपनी दुनिया में बिजी हो जाएंगे अब जो हमारे पास जो बचती है कैप्रिकॉर्ण यानि के मकर राशी वाले वो भी आपकी तरफ वापस आने की सूचेंगे क्योंकि उनको केर और जो लव आपसे मिल रहा था अगर उनको प्योरली केर और लव चाहिए लाइफ में तो वो आपके पास जरूर आ जाएंगे इनको आने में बहुत लंबा समय नहीं लगेगा इनको चार-पाँच महीने में ही आपकी याद आने लगेगी एक्वेरियस कुम राशी वालों के साथ में जिनकी तरफ आप अट्रेक्ट होते हो अच्छे कासे ढंग से कुम राशी वाले व्यक्ति एक तो आपको एक्स होने नहीं देंगे और अगर एक्स हो भी गए तब भी आपसे वो जुड़े रहेंगे एक दोस्त की तरीके से है ना या एक जो है अच्छे व्यक्ति की तरीके से जुड़े रहेंगे वो आपसे लेकिन जो मीन राशी वाले हैं अगर यह आपसे दूर हुए यह इनको जो है जो आपकी जो आपसे दूर रहना है जो आपसे दूरी है वो इनको बरदास नहीं होगी और यह जो है तुरंट वापस आने की सोचेंगे अभी गए हैं और जैसे आज गए हैं तो कल भी हो सकता आपको फोन कर दें की यार सुरी गलती होगी माफ कर दो यह वाली कहानी लेकिन यह आउन और आफ बना रहेगा तो यह आपके लिए थी स्टोरी यह आपके लिए थी कहानी आपकी एक्स के पुराना प्रेम वापस आने की हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजे थेंक यू थेंक यू वेरी मुच पूर वाचिंग और ब्लस यू